Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम First March का Indian Express डिस्कस करेंगे। And if you are liking this analysis then please like, share and subscribe. And those of you who want to join the Telegram channel then they can join. आपको यहाँ पर लिंक और चैनल का नेम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसके अलावा आपको कमेंट सेक्शन में भी पिंड कमेंट मिल जाएगा। अब हम आज का न्यूज़ एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट न्यूज़ है, सेबी की फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन बनी है माधबी पुरी। अभी जो करंट सेबी के चीफ है वो है अजय त्यागी, लेकिन उनका टेन्योर तीन सालों का था जो कि ख़त्म हो रहा है। अब यहाँ पर नई चीफ बनी है फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन माधबी पुरी। अब हम सेकंड न्यूज़ डिस्कस करते हैं। तो रशिया के ऊपर सेंक्शंस लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने ये डिसीजन लिया है कि रशियन एथलीट्स को यहाँ पर बाहर कर दिया जाएगा और यहाँ पर जो रशियन एथलीट्स है वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। तो International Olympic Committee urged sport bodies to exclude Russian athletes and officials from international events. उसके बाद ही यहाँ पर जो फीफा गवर्निंग बॉडी है उसने ये डिसीजन लिया कि यहाँ पर जो रशियंस हैं वो अलाउ नहीं होंगे। इससे पहले जो पोलैंड है वो पहले ही डिसीजन ले चुका था कि ये जो भी रशियंस हैं उनके अगेंस्ट कोई भी गेम नहीं खेलेंगे। तो Poland already has refuse to play the scheduled game against Russia. तो बेसिकली जो यूरोपियन कम्युनिटी है वो यहाँ पर रशिया को बॉयकॉट करने की कोशिश कर रही है हर तरीके से। अब हम नेक्स्ट न्यूज़ डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आईपीसीसी की रिपोर्ट आई है। तो आईपीसीसी की सिक्स्थ असेसमेंट की जो फर्स्ट रिपोर्ट आई थी वो अगस्त में आई थी, वो हमने डिस्कस की थी। अब यहाँ पर सेकंड आई है तो वो अब हम डिस्कस करेंगे। तो जो सेकंड पार्ट आया है सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट का, इसमें जो पहले वार्न किया गया था कि 1.5 डिग्री तक अगर हमें टेम्परेचर को सीमित रखना है तो हमें उसके लिए स्टेप्स लेने पड़ेंगे, जो गवर्नमेंट है उसको यहाँ पर स्टेप्स लेने पड़ेंगे। लेकिन जिस तरीके से स्टेप्स लिए जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जो 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है वो 2040 तक ही यहाँ पर हो जाएगा। The world faces unavoidable multiple climate hazards over the next two decades with global warming of 1.5 degree Celsius. तो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में टारगेट है कि दो डिग्री तक रखने की कोशिश करनी है by the end of the century, लेकिन हो सके तो 1.5 डिग्री तक रखना है। अब मल्टीपल क्लाइमेट हजार्ड्स होंगे अगर यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ेगा, मल्टीपल क्लाइमेट हजार्ड्स होंगे, इसका मतलब ये जो रिस्क है उसका कास्केडिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो multiple climate hazards will occur simultaneously and multiple climatic and non climatic risk will interact, और जिसकी वजह से यहाँ पर हमें कास्केडिंग इफेक्ट ऑफ रिस्क देखने को मिलेगा। पेरिस एग्रीमेंट 2015 का बात करता है कि जो टेम्परेचर है उसको टू डिग्री सेल्सियस रखना है फ्रॉम प्री इंडस्ट्रियल लेवल्स, और यहाँ पर कोशिश करनी कि 1.5 डिग्री तक हम काम कर सकें। तो टू डिग्री की लिमिट है, लेकिन हमें कोशिश 1.5 डिग्री तक करनी है। Report says the capacity to adapt to rising temperatures. अब यहाँ पर हर संभव प्रयास किया जाएगा जो टेम्परेचर है उसे दो डिग्री सेल्सियस से कम रखा जाए या 1.5 डिग्री सेल्सियस से कम रखा जाए। लेकिन अगर 1.5 डिग्री, डिग्री सेल्सियस से कम नहीं कर पाए तो ऐसे केस में अगर टेम्परेचर बढ़ता भी है तो लोग अडेप्ट कर पाएँ, तो उसके लिए यहाँ पर अडेप्टेशन एफर्ट्स लेने की ज़रूरत है। तो reports is the capacity to adapt to rising temperatures was already getting weaker, लेकिन जो एडेप्टेशन की जो कैपेसिटी वो वीक हो रही है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। हमें अडेप्टेशन को बढ़ाना है कि अगर हम टेम्परेचर को कम करने की कोशिश तो कर रहे हैं कि टेम्परेचर कम रहे, लेकिन अगर टेम्परेचर नहीं कम रहता तो लोग अडेप्ट कर पाएँ, इकोसिस्टम अडेप्ट कर पाए, उसके लिए यहाँ पर कुछ स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। तो report says the capacity to adapt to rising temperature was already getting weaker for living beings as well as natural systems and it would reduce further with rising temperatures. तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो एडेप्टेशन लिमिट है वो और ज़्यादा कम होती जाएगी। Soft limits to some human adaptation have been reached. इसके अलावा जो हार्ड लिमिट्स है वो भी कुछ एरिया में रीच कर चुकी है। It is clear now that minor marginal reactive या इंक्रीमेंटल चेंजेस से कुछ नहीं होने वाला, हमें यहाँ पर बड़े चेंजेस करने की ज़रूरत है, टेक्नोलॉजिकल और इकोनॉमिक चेंजेस यहाँ पर करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर चेंजेस क्यों नहीं हो पा रहे हैं? क्योंकि लैक ऑफ फंडिंग है, पॉलिटिकल कमिटमेंट नहीं है, पॉलिटिकल विल नहीं है, रिलायबल इन्फॉर्मेशन और सेंस ऑफ अर्जेंसी नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को समझ ही नहीं आता कि क्लाइमेट चेंज जैसा कुछ खतरा है। उन्हें लगता है दस साल बाद होगा, बीस साल बाद होगा, सौ साल बाद होगा, तब तक तुम रहेंगे नहीं, तो वो इस सिचुएशन की ग्रेविटी को ही नहीं समझ रहे हैं। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर स्विस बैंक्स, अब स्विट्ज़रलैंड का हमेशा से न्यूट्रल स्टांस रहा है, लेकिन इस बार जब यहाँ पर रशिया ने यूक्रेन के ऊपर मिलिट्री इन्वेजन किया है तो यहाँ पर स्विट्ज़रलैंड जो है वो अपने न्यूट्रल स्टांस से थोड़ा अलग हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर स्विट्ज़रलैंड ने डिसाइड किया है कि रशिया के जो भी यहाँ पर थर्टी सिक्स लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर दूमा में वोटिंग की थी कि दोनेत्स्क और लुहांस्क को यहाँ पर रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए, उनके ऊपर जो सैंक्शंस हैं, उनके जो असेट्स हैं उनको फ्रीज कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर कुछ स्विट्ज़रलैंड भी स्टेप्स ले रहा है, ये हम वर्ड पेज पर भी डिस्कस करेंगे। आगे हम चलेंगे, यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। वाइब्रेंट विलेज स्कीम मैंने आपको बताया था जिस दिन हमने बजट डिस्कस किया था। <clears throat> तो वाइब्रेंट विलेज स्कीम बात करता है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जाएगा in the countries bordering areas. यहाँ पर तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन, उनकी ऑटोबायोग्राफी की बात की गई है जिसका नाम है उंगलिल ओरुवन, वन अमंग यू। ठीक है, तो ये है एम के स्टालिन की ऑटोबायोग्राफी जिसका नाम है उंगलिल ओरुवन। आगे चलते हैं हम, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब बेसिकली जो यूक्रेन है, ये मुझे न्यूज़ आपको बतानी थी क्योंकि मुझे ये बताना था कि वेस्ट में अभी भी रेसिस्ट एटीट्यूड कितना है। तो बेसिकली जो इंडिया के लोग हैं, इंडिया के जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं और वो बॉर्डर तक पहुंचना चाहता है, पोलैंड बॉर्डर तक पहुंचना चाहते हैं, तो बेसिकली उनके पासपोर्ट के ऊपर स्टैंप ही नहीं किया जा रहा है। पहले वो लोग यूक्रेनियन विमेन और चिल्ड्रन को निकलने दे रहे हैं और बेसिकली इनको यहाँ पर गार्ड्स किक कर रहे हैं, ऐसा किया जा रहा है यूक्रेन जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं यूक्रेन में। तो at the Shehyni Medyka border between Ukraine and Poland, some Indian students have been stranded for over 72 hours to be cleared for evacuation. उनको इतनी ज़्यादा कोल्ड में वेट करने को बोला जा रहा है, लगभग अड़तालीस घंटे से वो लोग वहीं पर खड़े हैं। तो they have segregated the girls and boys और उनको जाने नहीं दिया जा रहा है। इनके अलावा गार्ड्स भी उनको परमिट नहीं कर रहे हैं।
Heat, humidity, sea rise to make India uninhabitable if emissions not cut. तो बहुत सारा इंडिया का पार्ट जो है अनइनहेबिटेबल हो जाएगा अगर एमिशंस को कट नहीं किया गया। यहाँ पर वेट बल्ब बताया गया है, तो वेट बल्ब क्या होता है, ये बेसिकली हीट और ह्यूमिडिटी को कॉम्बिनेशन में मेजर करता है। तो अगर वेट बल्ब 31 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाता है, इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा डेंजरस हो चुका है ह्यूमन के लिए। और अगर 35 डिग्री सेल्सियस से इसकी वैल्यू ऊपर चली जाती है तो इसका मतलब ये है जो कंडीशंस है वो अनसर्वाइवेबल हो गई है, उसमें ह्यूमन छः घंटे से ज़्यादा सर्वाइव कर ही नहीं सकता है। अगर हम प्रेजेंट में देखें तो वेट बल्ब टेम्परेचर जो इंडिया में है वो 31 डिग्री सेल्सियस रहता है आसपास, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस भी कई जगह देखने को मिला है, लेकिन मोस्टली 31 डिग्री सेल्सियस रहता है। लेकिन अगर ये इससे बढ़ गया क्लाइमेट चेंज की वजह से तो बहुत सारा इंडिया का पार्ट ऐसा होगा जो कि अनइनहेबिटेबल हो जाएगा। तो वेट बल्ब एक मेजर आप ये भी याद रख सकते हैं कि कहीं आपको मेन आंसर राइटिंग में मेंशन करना हो तो आप कर सकते हैं। By the middle of the century around 35 million people in India could face annual coastal flooding. तो लगभग 35 मिलियन लोग जो हैं वो एनुअल कोस्टल फ्लडिंग का सामना करेंगे, जिसमें से 45 to 50 million at risk by the end of the century अगर एमिशंस हमेशा से हाई रहे। डायरेक्ट डैमेज जो होगा इससे वो 24 बिलियन डॉलर का होगा अगर एमिशंस उस अकॉर्डिंग कट किए जा रहे हैं जितना प्रॉमिस किया गया, मतलब हमें ज़्यादा स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। और 36 बिलियन डॉलर का नुकसान होगा अगर जो एमिशंस है वो हाई रहे और जो आइस शीट्स हैं वो अनस्टेबल रही और यहाँ पर मेल्ट होती रही। Damage from the sea level rise in Mumbai alone could be up to 162 billion dollar a year by 2050। जो अर्बनाइजेशन है, अभी तो अर्बनाइजेशन कम है, लगभग 35% का है, आगे 15 सालों में अर्बनाइजेशन और ज़्यादा बढ़ेगा, इंडिया में लगभग 40% का हो जाएगा। तो मेगा सिटीज़ बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से सिटीज़ और ज़्यादा क्लाइमेट चेंज को लेकर वल्नरेबल हो गए हैं। IPCC report warns of malaria outbreak in the Himalayan region. तो अभी हमें मलेरिया आउटब्रेक हायर ऑल्टीट्यूड के एरियाज़ में देखने को नहीं मिलता, लेकिन जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज होगा और यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ेगा तो हायर ऑल्टीट्यूड के एरियाज़ में भी हमें malaria outbreak, vector borne disease outbreak देखने को मिलेगा। तो climate driven extreme events will cause a significant increase in ill health and premature deaths. तो ये हमें पता चला है जो सिक्स असेसमेंट रिपोर्ट का पार्ट टू आया है, इम्पैक्ट्स एडेप्टेशन एंड वल्नरेबिलिटी। तो in India the IPCC has projected changes the spatial distribution of malaria. तो मलेरिया हिमालयन रीजन में भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो मलेरिया फॉर एग्जाम्पल कुछ पर्टिकुलर मंथ्स में ही आपको यहाँ पर डिजीज देखेंगे मलेरिया के, लेकिन वो जो पर्टिकुलर मंथ का स्ट्रेच है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम पे यहाँ पर गर्मी रहेगी। तो with rainfall patterns changing the range and distribution of vector borne disease is changing along with it. जो वेक्टर की एबिलिटी है ब्रीड करने की वो टाइम पीरियड भी बढ़ जाएगा। तो बेसिकली डिजीज़ आउटब्रेक और ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल आप ये पता कर सकते हैं कि डिजीज़ आउटब्रेक और ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब क्लाइमेट चेंज की वजह से जो एग्रीकल्चर है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। अब एग्रीकल्चर की ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, उसकी वजह से यील्ड कम हो जाएगी, तो यहाँ पर अंडर नरिशमेंट की प्रॉब्लम को भी फेस करना पड़ सकता है। तो हमें जो हमारा एग्रीकल्चर है उसे भी क्लाइमेट के लिए अडेप्ट करने की ज़रूरत है। आगे हम चलते हैं, ये बिल्कुल डिस्कस नहीं करेंगे, फेल्ड बाय द वेस्ट, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं आर्टिकल। ये हम डिस्कस करेंगे united against the strong man.
Just a week ago Germany was the weak link. तो पहले यूरोपियन यूनियन में जर्मनी कोशिश कर रहा था कि जो भी रशिया के साथ टेंशन उसको डायल डाउन कर दिया जाए, क्योंकि जर्मनी का यहाँ पर इंटरेस्ट ये था कि जर्मनी बहुत सारी नेचुरल गैस यहाँ पर जो है वो रशिया से इंपोर्ट करता है और नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन वाली बात थी, तो जर्मनी चाह रहा था कि जो भी ये टेंशन है ये किसी तरह डायल डाउन हो जाए। लेकिन उसके बाद पुतिन ने क्या किया, मिलिट्री एग्रेशन कर दिया। फिर जर्मनी के पास कोई स्टेप नहीं बचा और जर्मनी ने यहाँ पर यूरोपियन यूनियन के साथ रशिया के ऊपर सेंक्शंस लगाना शुरू कर दिया, नॉर्ड स्ट्रीम टू का सर्टिफिकेशन भी रोक दिया। तो बेसिकली ऑथर ने यही बताया, जर्मनी ने जैसे जो पुतिन के एग्रेसिव एजेंडा है उनके अगेंस्ट स्टेप्स लिया, वैसे ही इंडिया को भी स्टेप लेने की ज़रूरत पड़ेगी। तो just a week ago Germany was the weak link in the western coalition trying to persuade Russian president Vladimir Putin to dial down the crisis in Ukraine, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। फिर यहाँ पर जर्मनी ने कुछ एक्शन लिया, जर्मनी ने बोला अब हमें भी रशिया के अगेंस्ट एक्शन तो लेना ही पड़ेगा। तो Germany has long provided the European parallel to India's political warmth. तो जैसे हम वार्मथ शेयर करते हैं रशिया के साथ कि हमें ऐसा लगता है कि रशिया हमारा नेचुरल एलाई है, रशिया ने हमें हेल्प की थी, वैसे ही जर्मनी भी बहुत ही पॉलिटिकल वार्मथ शेयर करता है विद रशिया। लेकिन जैसे जर्मनी टर्म्स पर आया कि जो रशिया है वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हो रहा है तो हमें उसको लेकर स्टेप्स लेने पड़ेंगे, वैसे ही इंडिया को भी इस बात को लेकर टर्म्स पर आना पड़ेगा। अब यहाँ पर फाइव प्रॉन्ग्ड रिस्पॉन्स होने वाला है जर्मनी का, वो हम देख लेते हैं। पहला ये कि यूक्रेन के साथ मिलिट्री सॉलिडेरिटी दिखानी है, यूक्रेन को वेपन सप्लाई करने हैं, प्यूनिटिव मेजर्स करने हैं अगेंस्ट पुतिन रशिया। इसके अलावा यूरोपियन कलेक्टिव डिफेंस जो है नेटो, उसको लेकर और ज़्यादा कमिटेड होना है। German rearmament and reduction in Germany's energy energy. तो यहाँ पर रशिया के ऊपर जो एनर्जी इंपोर्ट्स के लिए जर्मनी डिपेंडेंट है, उस डिपेंडेंस को कम करने की ज़रूरत है। तो as Germany and Europe rise up against Putin's aggression, Delhi too will have to come to terms sooner than later. If Putin persist with his messianic attempt to reconstruct the Russian empire, अब यहाँ पर पुतिन का बेसिकली क्या है, अखंड रशिया का कॉन्सेप्ट समझ लो आप, कि ये चाहते हैं पुतिन कि ये जो भी रशिया से पार्ट अलग हो वो वापस से रशिया में मर्ज हो जाए। तो Delhi has no reason to be seen as supporting the Kremlin's imperial project in Europe. तो बेसिकली ऑथर ने यही बोला है कि जो रशिया है उसका इम्पीरियल प्रोजेक्ट है यूरोप में और दिल्ली उसको सपोर्ट नहीं कर सकता क्योंकि इम्पीरियलिज्म को ये बढ़ावा दे रहा है कहीं ना कहीं। तो in India and beyond in the global south Russia traditional image, तो इंडिया में आप देखो तो रशिया को हर कोई सपोर्ट करता मिलेगा क्योंकि सबको ये पता है कि रशिया ने हमें हेल्प की थी। तो Russia traditional image was that of a natural ally against western imperialism. अब यूएनजीए में वोट होगा, जब यूएनजीए में वोट होगा तो हम ये देखेंगे बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज जो कि रशिया को आज तक सपोर्ट करते थे वो भी रशिया के अगेंस्ट वोट करेंगे। तो हमें भी इन टर्म्स में आने की ज़रूरत है कि रशिया गलत कर रहा है और हमें भी शायद उसके अगेंस्ट वोट करना चाहिए। Although it did not get much notice in India, in one of his recent speeches, जो यहाँ पर प्रेसिडेंट हैं पुतिन, उन्होंने अनाउंस किया जो सोवियत यूनियन के फाउंडर थे लेनिन, उन्होंने स्टेट्स को बहुत ज़्यादा ऑटोनॉमी दे दी, जिसकी वजह से यहाँ पर सोवियत यूनियन का कोलैप्स हो गया। इनका ये कहना था कि ज़्यादातर स्टेट्स को ऑटोनॉमी नहीं देनी चाहिए थी और जो स्टेट्स उनको सैटेलाइट स्टेट्स बनाकर रखना चाहिए। तो Lenin who saw Tsarist Russia as a prison house of nationalities, तो लेनिन को लगता था कि ये जो रशिया है ज़ारिस्ट रशिया, सिर्फ यहाँ पर किसी तरह जो नेशनलिटीज़ उनको कैद करके रखा गया, तो उनको यहाँ पर ऑटोनॉमी देनी चाहिए, फेडरलिज्म लेकर आना चाहिए। तो उसकी वजह से पुतिन को ये लगता है कि उसकी वजह से यहाँ पर सोवियत यूनियन को कोलैप्स हो गया। तो Putin who believes that the collapse of the Soviet Union was the greatest tragedy of the twenty century, और ये चाहते हैं कि ज़ारिस्ट रशिया को रिवाइव किया जाए। तो this would involve making Ukraine and Belarus satellite states. तो बेलारूस तो आसानी से मिल सकता है क्योंकि जो बेलारूस है वो बेसिकली रशिया की हेल्प से ही चलता है, लेकिन यूक्रेन को मिलाने में बहुत हेल्प होगी, बहुत ही, बहुत ही मुश्किल होगा क्योंकि यहाँ पर जो यूक्रेन है, रशिया ने भी इतना सोचा नहीं था कि यूक्रेन इतना ज़्यादा रेजिस्ट करेगा और यूक्रेन बहुत ज़्यादा रेजिस्ट कर रहा है। तो Putin's claim that Ukraine was never a nation. अब जो व्लादिमीर पुतिन है उनका ये कहना है यूक्रेन कभी नेशन था ही नहीं, हमने इसको नेशन बनाया है। लेकिन ऑथर ने बोला आपने नेशन बनाया हो या किसी ने भी नेशन बनाया हो, अब यूक्रेन एक नेशन बन चुका है और आपको इस रियलिटी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो whether Ukraine was ever a nation और not, it is being forged into one today by the resistance of its people. और यहाँ के लोग जो हैं वो अभी भी रशियन इन्वेजन को रेजिस्ट कर रहे हैं। तो he might succeed with the current regime in Minsk. तो बेलारूस जो जिसकी कैपिटल मिन्स्क है, तो वहाँ पर हो सकता है कि रशिया कैप्चर कर ले, लेकिन यहाँ पर रशिया कैप्चर नहीं कर पाएगा। If the Kremlin had bet that Europe would be deeply divided in dealing with the Russian attack on Europe, Ukraine, अब यूरोप जो है वो बहुत ही ज़्यादा डिवाइडेड था कि रशिया अटैक करेगा तो उसको हेल्प करना है, नहीं करना, उसके अगेंस्ट जाना है, लेकिन अब यहाँ पर यूरोपियन यूनियन एक वॉइस में रशिया के एग्रेशन का विरोध कर रहा है। The EU had agreed on sweeping financial sanctions. इसके अलावा रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, स्विफ्ट से भी कुछ रशिया की बैंक्स को बाहर कर दिया गया है। तो obsessed with dividing Europe and distancing it from the US, Putin's Ukraine aggression. अब यहाँ पर हम देखते थे कि कई जगह जो यूक्रेन, जो वेस्ट है और जो यूएस है वो बहुत ज़्यादा डिवाइड होता था। फॉर एग्जांपल यूएस ये कह रहा था कि आप नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन मत यूज़ करो, लेकिन उसके बाद भी Germany Nord Stream two pipeline को लेकर आगे बढ़ रहा था। लेकिन एग्रेशन के बाद हम देख रहे हैं जो यूरोप और जो यूएस है वो एक साथ सेम पेज पर आ चुके हैं। तो बेसिकली यहाँ पर पुतिन ने क्या काम किया है, वेस्टर्न एलाइज को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया है। Even as Scholz choose to devote Germany's massive resources to defeating Putin, he has left the door open for diplomacy with Russia. तो उनका यही कहना है कि रशिया के साथ अभी भी डिप्लोमेसी के डोर्स ओपन है, अगर रशिया यहाँ पर डिप्लोमेटिक तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहता है तो हम कर सकते हैं। जर्मनी और रशिया का ट्रेड बहुत ज़्यादा, सिक्सटी सिक्स बिलियन डॉलर का, अगर हम इंडिया से कंपैरिजन करें तो टेन बिलियन डॉलर का। उसके बाद भी जर्मनी स्टेप्स ले रहा है अगेंस्ट रशिया, तो हमें भी इन टर्म्स में आने की ज़रूरत है और अगर रशिया गलत कर रहा है तो हमें भी अगेंस्ट रशिया स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। Yet the Indian political class needs to separate its enormous goodwill for Russia. अब ऑथर का ये कहना है कि रशिया के लिए हमारी गुडविल है, जो व्लादिमीर पुतिन है उनके लिए हमारी गुडविल नहीं है। तो हमें डिफरेंस करने की ज़रूरत है कि पुतिन अलग है और रशिया के लोग अलग हैं। तो like Germany and France, Delhi too would like Russia to take its rightful place in the European and global order. तो Delhi has no reason to go down with Putin on this disastrous path. तो यहाँ पर जो पुतिन डिजास्ट्रस पाथ पर चल दिए, हमें उन्हें सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑथर का व्यू पॉइंट था, जो भी था मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम आगे चलते हैं। जो चाइना है, रशिया का क्लोज अलाय, उसने बोला कि हम यहाँ पर रशिया के साथ ट्रेड करेंगे, हमें सैंक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो China, a close ally of Russia, said on Monday that it was opposed to illegal unilateral sanctions and will continue to carry out normal trade cooperation with Moscow. ये मैंने आपको बता दिया, जो स्विट्जरलैंड है वो अपने न्यूट्रल ट्रेडिशन से उसने ब्रेक अवे कर दिया है और यहाँ पर जो भी रशियन फाइनेंशियल एसेट्स हैं उनको यहाँ पर फ्रीज कर दिया है।
रीडिंग न्यू क्लाइमेट रिपोर्ट, तो क्लाइमेट रिपोर्ट हमने पढ़ी जो सेकंड पार्ट आया है सिक्स असेसमेंट रिपोर्ट का। तो noting that over 3.5 billion people, जिस मतलब 45% of the global population highly vulnerable areas में रह रहे हैं फॉर द क्लाइमेट चेंज। इस बार रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि मेजर सिटीज़ के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, जैसे कि मुंबई के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, अहमदाबाद के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो मुंबई में और ज़्यादा कोस्टल फ्लडिंग होगा, सी लेवल राइज देखने को मिलेगा, अहमदाबाद में और ज़्यादा हीट वेव्स होगा। फॉर एग्जांपल मैंने आपको ये बताया कि मलेरिया का आउटब्रेक बढ़ जाएगा, वेक्टर बॉर्न डिजीज़ का आउटब्रेक बढ़ जाएगा, क्योंकि जो ब्रीडिंग पीरियड है वो यहाँ पर लंबा हो जाएगा। If the temperature rise cross that threshold of 1.5 degree Celsius, तो यहाँ पर ऐसे चेंजेस हो जाएंगे जिनको इरिवर्सिबल हो जाएंगे, उनसे वापस आना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब ये जो रिपोर्ट्स हैं ये बेसिकली सिर्फ एक फैक्ट्स प्रोड्यूस करती हैं, ये पॉलिसी प्रिस्क्रिप्टिव नहीं होती, लेकिन जो गवर्नमेंट है वो उनको यूज़ कर सकती है पॉलिसी बनाने के लिए। बाकी इंटरनेशनल नेगोशिएशंस के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। जो यहाँ पर पेरिस एग्रीमेंट हुआ, क्योटो प्रोटोकॉल हुआ, वो इन रिपोर्ट्स के बेसिस पर ही हुआ है। अब सैंक्शंस का क्या फ़र्क पड़ा रशिया के ऊपर, तो रूबल क्रैश कर गया है, तो rouble crash to 111 to the US dollar on Monday from 83 on Friday, तो 83 से सीधे वैल्यू 111 चली गई है। फियर्स ऑफ बैंक रन्स, अब यहाँ पर जब से रूबल क्रैश किया है और सैंक्शंस लगे हैं, यहाँ पर जो रशियन की आम नागरिक हैं वो यहाँ पर अपना बैंक से पैसा निकालने जा रहे हैं। इसके चलते क्या किया यहाँ पर रशिया की सेंट्रल बैंक ने इंटरेस्ट रेट को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, ताकि जो लोग हैं वो पैसा डिपॉजिट करें ना कि लेकर जाएं। उसके बाद भी लोग यहाँ पर लगातार पैसा लेकर जा रहे हैं। यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट है वो 20% कर दिया गया है। शॉर्टेज ऑफ गुड्स, अब बहुत सारे गुड्स जो है रशिया वो इंपोर्ट करता है वेस्टर्न कंट्रीज से, तो उसकी कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। और बाकी जो ब्रेंट क्रूड का प्राइस है वो 105 डॉलर पहुँच चुका है, जो कि अभी कुछ टाइम पहले 86 डॉलर हुआ करता था। जो जीडीपी है उसके कौन कौन से इंजन्स ऑफ ग्रोथ हैं, तो तीन इंजन्स ऑफ ग्रोथ होते हैं मेनली। तो पहला होता है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। अब प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता क्या है, तो, तो the money that everyone spends in the personal capacity. तो जो भी मनी हर कोई खर्च करता है तो वो यहाँ पर आ जाता है P F C E. Basically जो डिमांड जनरेट होती है वो होता है पी एफ सी ई, और ये 55% कॉन्ट्रीब्यूट करता है जीडीपी को। जो दूसरा कंपोनेंट होता है वो होता है spending by the private firms, और ये जो कंट्रीब्यूट करता है ये करता है 33%, और इसको बोलते हैं ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन। और जो तीसरा ये होता है कि गवर्नमेंट कितना खर्च कर रही है टुवर्ड्स द कंजम्पशन, और इसको बोलते हैं gross final consumption expenditure, sorry government final consumption expenditure. तो यहाँ पर तीन कंपोनेंट्स हो गए, पहला हो गया प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, दूसरा यहाँ पर हो गया ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, और तीसरा यहाँ पर हो गया गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पर जो होता है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जो कि यहाँ पर एवरीवन स्पेंड करता है, जो भी मार्केट में डिमांड क्रिएट हो रही है, ये 55% कंट्रीब्यूट करता है। जो दूसरा होता है वो होता है ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, जो यहाँ पर प्राइवेट फर्म्स स्पेंड कर रहे हैं, और तीसरा यहाँ पर होता है गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। आगे हम चलते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ ने क्या किया है, रशिया के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। तो अपना जो भी जियोपॉलिटिकल इंस्टांस होता है उसको और ज़्यादा अफर्म करने के लिए ये टूल यूज़ किया गया। फॉर एग्जांपल बालाकोट स्ट्राइक के बाद जो पाकिस्तान था उसने इंडिया के लिए एयर स्पेस बंद कर दिया था, और अभी यहाँ पर यूक्रेन के ऊपर मिलिट्री इन्वेजन हुआ है तो बहुत सारे यहाँ पर यूरोपियन कंट्रीज़ ने क्या किया है, रशिया के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। तो बेसिकली उसकी वजह से उनको लंबा रूट लेकर जाना पड़ता है, डिटाउर करना पड़ता है और ज़्यादा टाइम लगता है।
प्रोटेक्शनिज्म हर्ट्स। अब इंडिया जो है वो प्रोटेक्शनिज्म की तरफ काफ़ी बड़ा है over a period of time. तो यहाँ पर यही बताया गया है, जो फॉर्मर वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के, उनका ये कहना है कि प्रोटेक्शनिज्म की वजह से आप इंपोर्ट तो रिस्ट्रिक्ट करो लेकिन साथ ही साथ आपके एक्सपोर्ट भी रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, तो उसकी वजह से फ्री फ्लो नहीं हो पाता ट्रेड का, और अगर ट्रेड का फ्री फ्लो नहीं होगा तो हमें उतना ग्रोथ रेट देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा पॉइंट जो उन्होंने ये उठाया है, तो उनका ये कहना है कि हमें लार्ज फैक्ट्रीज़ के लिए हायर और फायर का प्रोविजन रखना पड़ेगा, तो लेबर लॉस को हमें इतना ज़्यादा रिलैक्स करना पड़ेगा कि जो कंपनीज़ हैं, जो फर्म्स हैं, वो यहाँ पर एम्प्लॉयज़ को हायर और फायर कर सकें शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आ गया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.